इवाओ ने अगनी पर जोजना के बिरोध में जम कर हंगामा किया जाम लगाने की कोशिस की मौके पर पहुंची पुलिस इस्थिदी को कावू करने के लिए यवाओं को समझाने मुझूटी नकाब पहन कर यवा कर रहे थे प्रदर्शन जनपद फिजावाद के सभी यवाओं एव नागरकौ से अपील की गई है बरतमान पर जनपद में दारा 144 लागू कर देगी है इसमें पांच या पांच से अधिक जालते लोग इकत्रित होना वर्जित है लोगतांत्रिक तरीके से आप जिरादिकारी मौदे हम वरेश पुलि छात्र हैं जो आरमी रिक्रूट्मेंट के लिए तियारी करते हैं बहुत मेहनत करते हैं उनके सभी अभी भावकों से उनके टीचर्स से मैं अपील करना चाहूंगा कि किसी भी तरह का कोई भी हिंसक प्रदर्शन उनके फ्यूचर के लिए अच्छा नहीं है अगर किसी भी कि कोई भी विदी कारवाई होती है तो आगे चलकर उनकी बहाली में तो नहीं हो पाएगी और काफी समस्याएं होंगी दूसरा जो भी यह पॉलिसी है अगनीपत की इसमें तीन प्रतिशत ही सौ में से सिर्फ तीन बच्चे इसके तहत लिये जाएंगे बाकी के बाकी 97 परसें करता है और जो भी सजेशन्स दिया जाएगा वो सरकार इसको देखेगी लेकिन किसी भी तरह से कोई हिंसक वारदात न करें कहीं कोई तोड़फोर की घटना नहीं होनी चाहिए अभी भावकों से उनके टीचर से और शात्रों से यह हमारी अपील जनपद फिरोजाबाद मे सभी युवाओं से वा सभी जो हमारे नगरिगण हैं उनसे अपील करता हूँ कि धनपद में धारा 144 लगी हुई है अता पांच ये पांच से ज़्यादा लोगों का कट्टा होना वर्जित है इसको देखते हुए कोई भी विक्ति कानून को हाथ में ना ले वा शान्ति पू कोई भी विक्ति कानून अपने हाथ में ना ले कोई भी विक्ति दारा 144 का उलंगन ना करे वह शहर में अमन चैन शान्ति विकास के लिए प्रसाशन वा पुलिस का सायोग करें शुक्रवार की नमास और जो अगनिपत है उसके उसको देखते हुए आज जिला पुलिस में ल कोई इसी की बात नहीं है पर इसमें खास दोर से मेरी अपील है अभिबावकों से कि जो धारा 144 है जनपत में लगी हुए है पांच यह पांच से ज्यादा जो युवा हैं वो कहीं खटे ना हो दूसरा कानून अपने हाथ में लें कोई कानून यदिया आथ में लेते हैं तो कोई निर्दोश आदमी जो है उसको ऑपको अप्वाब मिलती है उसको किसी गुरूप में शेयर करके इमडियेटली आप पुलिस को बताईए जिससे कि हम उस पर विदिक करवई कर सकें और आपके उपर में किसी प्रिकार का कोई वो ना हो कोई निर्दोश आत्मी जो है उसे उपर में कोई एक्षन नहीं होना चाहिए पर कोई दोशी बैसना भी निचाहिए तो इस तरीके से समवाद और एक शक्ति दौनों चीज़ों दौनों हैं दौनों चीज़ों को साथ में लेकर हमारा जिला पुलिस प्रसाशन चल रहा है